Hello student, welcome to ixamBee Question of the Day के नेम से जो हमने सीरीज स्टार्ट की है, आज इस सीरीज में हम रेशियो एंड प्रपोर्शन टॉपिक पे बेस्ड क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। इस सीरीज का मेन मोटिव यही है कि हाई लेवल के questions within time and smart approach से हम कैसे सॉल्व करें। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा क्वेश्चन। तो देखिए हमारे पास क्वेश्चन क्या है, there are total 45 employees aged below 45 working in all the manufacturing company A B C together. हमारे पास टोटल कितने एम्प्लॉयज हैं, 45, ठीक है। कंपनी ए बी सी तीन कंपनीज में टोटल एम्प्लॉयज इज 45, ठीक है, जो क्या है बिलो 45 एज ही है, ठीक है। अब हमें क्या डिफाइन किया गया है, the ratio of the male to female employees in company A B C. Company A और company B and company C में जो टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज है ना, ठीक है, उसमें मेल टू फीमेल का हमें रेशियो दिया गया है। कंपनी ए में जो मेल टू फीमेल है, ठीक है, उनका ratio is five ratio seven, company B में three ratio two and company C में फाइव रेशियो एट, ठीक है। नेक्स्ट लाइन क्या दी है, if the number of the female employees working in a company B and C is equal. Company B और कंपनी सी में जो फीमेल एम्प्लॉयज है ना वो इक्वल है, हमें ये क्लियर बोला गया। नेक्स्ट लाइन क्या है, then define the total number of employees working in factory A. Company A में, ठीक है, जो टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज है हमें वो पता नहीं है। तो देखिए इस क्वेश्चन को हम किस तरीके से करेंगे, हमें यहाँ पे एक कंडीशन दी है कि company B and company C में जो फीमेल वर्कर है, ठीक है, वो क्या है, इक्वल है, फीमेल एम्प्लॉयज जो है वो इक्वल है, तो हम उसको इक्वल बना लेंगे। तो सबसे पहले हम रेशियो लिखते हैं, हमारे पास जो इन थ्री कंपनीज का दिया है, तो कंपनी ए में जो हमारे पास मेल जो फीमेल का रेशियो है वो कितना है हमारे पास, फाइव रेशियो सेवन, ठीक है। कंपनी बी में अगर हम बात करें मेल जो फीमेल का रेशियो कितना है तो three ratio two, and company C में हमारे पास मेल जो फीमेल का जो रेशियो है वो कितना है, फाइव रेशियो एट। अब हमें एक कंडीशन दी है कि कंपनी बी और कंपनी सी में फीमेल एम्प्लॉयज क्या है, सेम है। 8 को तो हम 2 बना ही बना सकते हैं, पर 2 को हम 8 बना सकते हैं, ठीक है। अगर हम देखें कंपनी बी में जो female ratio is 2 and company C में फीमेल का जो रेशियो है वो 8, तो हम इस वैल्यू को इक्वल बना लेते हैं, यानी कंपनी सी में जो फीमेल एम्प्लॉयज हैं वो 8, तो कंपनी बी में फीमेल एम्प्लॉयज भी हम 8 कर देते हैं। तो 8 बनाने के लिए 2 को 4 से मल्टीप्लाई, तो उसमें मेल मेंबर को भी 4 से ही मल्टीप्लाई होगी, क्योंकि मेल टू फीमेल का रेशियो दिया है तो सेम चेंजेस। तो अब हम इसे करेक्ट कर लेते हैं। क्यों मैंने इसे 4 से मल्टीप्लाई किया, रीजन क्योंकि हमें फीमेल इक्वल कही है कंपनी बी एंड सी में, ठीक है। तो इसे हम 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो अब हमारे पास रेशियो आ जाएगा ट्वेल्व रेशियो एट, Ratio देखिए थ्री रेशियो टू वही मेंटेन है, ठीक है। पर अब हमारे पास क्या हो गया है, कंपनी बी और कंपनी सी की जो फीमेल है ना वो इक्वल हो गई, ठीक है, उनकी वैल्यू क्या हो गई, इक्वल हो गई है। अब यहाँ पे देखिए नेक्स्ट हमें क्या दिया है कि हमें ये बताना है कंपनी ए में जो एम्प्लॉयज है ना, ठीक है, उनका डाटा हमें यहाँ से बताना है। तो पॉइंट समझना हमारे पास, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि कंपनी बी और सी में टोटल एम्प्लॉयज हम एक नेक्स्ट वेरिएबल में एज्यूम कर लेते हैं। टोटल एम्प्लॉयज हमारे पास कितने हैं, 45, ठीक है। अब हमें यहाँ पे कंडीशन दी थी तो हम इन एम्प्लॉयज को तो क्या है एक्स के टर्म्स में एज्यूम कर सकते हैं। तो यहाँ से देखिए हमारे पास क्या है, इसको मैं वाई वेरिएबल की फॉर्म में एज्यूम कर लेती हूँ। तो हमारे पास कंपनी ए में मेल और फीमेल कितने हो जाएंगे, five Y and seven Y is twelve Y, ठीक है, ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, ट्वेल्व वाई। ये बात क्लियर है। और कंपनी बी और सी में टोटल एम्प्लॉयज कैसे हो जाएंगे, कितने होंगे, तो अब हमने क्या है फीमेल को इक्वल बनाया तो हम इसे एक ही वेरिएबल की फॉर्म में अज्यूम कर सकते हैं। तो हमारे पास कंपनी बी में जो मेल मेंबर है वो कितने हो जाएंगे, ट्वेल्व एक्स, कंपनी बी में जो फीमेल है वो कितनी हो जाएगी, एट एक्स, और कंपनी सी में जो मेल मेंबर है कितने हो जाएंगे, फाइव एक्स, और कंपनी सी में ही जो फीमेल है वो कितनी हो जाएगी, एट एक्स। हमने इसे एक ही वेरिएबल में क्यों एज्यूम किया, क्योंकि हमने इसका एक सिंगल रेशियो मेंटेन कर लिया है। रीजन क्योंकि यहाँ पे जो फीमेल थी वो क्या थी, सेम थी, ठीक है। तो अब यहाँ पर अगर मैं कहूँ कंपनी ए के एम्प्लॉयज प्लस कंपनी बी के एम्प्लॉयज एंड कंपनी सी के एम्प्लॉयज, टोटल हमारे पास कितने हैं, 45। टोटल एम्प्लॉयज कितने हैं, 45। तो कंपनी ए में जो हमारे पास एम्प्लॉयज है देखिए five, five Y and seven Y is twelve Y. Company B में जो टोटल एम्प्लॉयज है male and female twelve X and eight X is twenty X. And company C में जो हमारे पास टोटल एम्प्लॉयज हैं वो कितने हैं, eight X plus five X is thirteen X. ये किसके इक्विवेलेंट है, 45 के इक्विवेलेंट है। ये बात क्लियर है। अब मैं इसका सम करूं तो ट्वेल्व वाई प्लस में, ठीक है, थर्टी थ्री एक्स, ठीक है, twenty plus thirteen is thirty three X किसके इक्विवेलेंट है, 45 के। अब पॉइंट समझना, हमारे पास x और y कोई वैल्यू नहीं है, हमें ये बताना है कंपनी A में कितने एम्प्लॉयज हैं। पॉइंट समझना, ये किसके इक्विवेलेंट है, 45 के। अगर मैं इनकी सिर्फ वेरिएबल की वैल्यू ऐड करती हूँ 12 और 33, 12 और 33, तो वैल्यू कितनी आती है, 45, और 45 इज इक्विवेलेंट टू 45। अब आपका क्वेश्चन होगा मैम आपने ये कैसे लिया, तो मैंने कहा कि मैंने x वेरिएबल की वैल्यू भी 1 ले ली, y की भी वैल्यू 1 ले ली, तो 33x प्लस 12x किसके इक्विवेलेंट हुआ, 45, 45, ठीक है, क्योंकि मैंने x और y की वैल्यू की किसके इक्विवेलेंट ली है, 1, दोनों वेरिएबल की वैल्यू 1 ले ली है। अब आपका क्वेश्चन होगा कि मैम क्यों ली, उसका रीजन बताती हूँ। हमने जब तक ली है तो पॉइंट समझना, ये 45 हुआ, 45 यूनिट इज इक्वल टू 45, तो 1 यूनिट 1, y की वैल्यू 41 है, तो हम कंपनी ए में जो टोटल एम्प्लॉयज हैं वो कितने हो गए, 12। अब ऐसा क्यों लिया, उसका पॉइंट समझना, ये तो क्लियर है ना। एक्स और वाई जो वेरिएबल है ना उसकी वैल्यू 1 से लेस नहीं हो सकती। रीजन क्योंकि नंबर ऑफ एम्प्लॉयज है, ठीक है, रेशियो की टर्म्स में है ना फाइव एक्स और सेवन एक्स, ठीक है। अगर मैं इसे एक्स और वाई की वैल्यू भी कहती हूँ, यहाँ पे फाइव वाई और सेवन वाई, वाई की वैल्यू अगर मैं वन बाय टू कहती हूँ तो टू पॉइंट फाइव परसेंट हो सकते हैं या थ्री पॉइंट फाइव परसेंट हो सकते हैं। नो, मिनिमम वैल्यू एक्स और वाई वेरिएबल की क्या होनी चाहिए, वन, वन का मल्टीपल पॉसिबल है, ठीक है, वन का मल्टीपल पॉसिबल है, पॉइंट समझना, ठीक है। पर यहाँ पर जब हमारे पास जो वेरिएबल है उनकी वैल्यू 45 हो रही है तो एक ही केस बनता है जिसमें x is one and y is one. अब आपके मन में ही अगर ये डाउट है कि नहीं x को तो हम या फिर y को हम पॉइंट फाइव ले लेते हैं, तो बेटा अगर पॉइंट फाइव वाई को लेते हैं, आपके मन में ये क्यों हो सकता है, उसका रीज़न भी मैं बताती हूँ, 12 है तो आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे ऐसा हो सकता है ना y वेरिएबल की वैल्यू पॉइंट फाइव हो सकती है, ठीक है। तो y वेरिएबल की वैल्यू पॉइंट फाइव क्यों नहीं हो सकती, क्योंकि अगर मैं पॉइंट फाइव लेती हूँ तो रीज़न समझना, ठीक है, नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ पॉइंट या फ्रैक्शन में डेसिमल में वैल्यूज़ नहीं हो सकती, काउंटेबल है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है हमारे पास इसके अलावा इसमें x और y की वैल्यू कोई भी सेटिस्फाई नहीं हो रही है, क्योंकि लेस देन वन पॉसिबल नहीं है और वन से अबव भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि इक्वल टू 45 और वेरिएबल की वैल्यू भी ऑलरेडी 45, ठीक है, ऑलरेडी 12 प्लस 33 वेरिएबल का सम भी 45 है, तो इसमें सिर्फ एक ही कंडीशन बनती है। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि लास्ट में स्टूडेंट को क्या लगता है, नहीं इसका आंसर ना डाटा एडुकेट होना चाहिए, डाटा इन एडुकेट, और ऑप्शंस में आपको डाटा इन एडुकेट मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने ऑप्शंस में नहीं दिया पर मोस्टली ऑप्शन में आपको डाटा इन एडुकेट मिलेगा, ठीक है। और हम फटाफट क्या करते हैं, डाटा इन एडुकेट फिल कर देते हैं और फटाफट आंसर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर और कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं है, तो एक्स की और वाई की वेरिएबल वैल्यू इज 1, ठीक है। तो उस कंडीशन से हमारे पास क्या होता है, कंपनी ए में total number of employees is twelve Y यानी 12, तो answer is 12, option number C जो हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर 12, ठीक है। चलिए थैंक यू सो मच, मिलते हैं इसी वीडियो में, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। चलिए थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए क्वेश्चन के साथ, और इस, अ, सीरीज में आप कंटिन्यू जुड़े रहिए। Thank you so much.